नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि सोमप्राज डी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है सोमप्राज डी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और सोमप्राज डी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं सोमप्राज डी कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है सोमप्राज D-Capsule का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खती दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर सोमप्राज D-Capsule का उपयोग किया जाता है सोमप्राज D Capsule को डॉक्तर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्थ को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर सोमप्राज डी कैप्सूल को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये साइड इफेक्स ना हो इसलिए आपका डॉक्तर सोमप्राज डी कैप्सूल को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा सोमप्राज डी कैप्सूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गेस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिन्ड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है सोमप्राजडी एक ब्रैंड नेम है, सोमप्राजडी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है सोमप्राज डी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन इसो में प्राजोल और डोमपेरिडोल होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि सोमप्राज डी कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर सोमप्राज डी कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं सोमपराज डी कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि सोमपराज डी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सोमप्राज डी कैपसूल की वज़से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सोमप्राज डी कैपसूल की वज़से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुह में सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा सोमप्राज D-Capsule की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है. लंबे समय तक सोमप्राज D-Capsule का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक सोमप्राज D-Capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैल्शियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती है. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना सोमप्राज डी कैपसूल को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार सोमप्राज डी कैपसूल को लेने से औस्टिोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. आस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है सोमपराज D-Capsule की वज़े से आस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब सोमपराज D-Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से सोमपराज D-Capsule को ले रहे हैं तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धुप में बैठना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं सोमपराज D कैपसूल को ले सकती है या नहीं वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए सोमपराज D कैपसूल का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को सोमप्राज डी कैपसूल को लेने की सलाह दे सकता है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सोमप्राज डी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए